नमस्कार दोस्तों, Electric Vehicle India में आपका स्वागत है। मैं हूं अजीत और आज हम बात करेंगे एक ऐसे Electric Car के बारे में जो जल्द ही इंडिया में आ सकती है, जिसका नाम है Strom R3। तो आइए इसी टॉपिक पे बात करते हैं। दोस्तों, स्टॉर्म मोटर्स ने साल 2018 में entry level electric car Strom R3 पेश की थी। नई रिपोर्ट में दावा किया गया है कि इसकी कीमत 4 से 5 लाख रुपए हो सकती है। यह सस्ती Electric Car मार्च में लॉन्च होने वाली थी, लेकिन कोरोना वायरस के प्रकोप की वजह से Strom R3 की लॉन्चिंग टाल दी गई है। इस सस्ती Electric Car के टॉप वेरिएंट की बुकिंग जल्द ही शुरू होने की उम्मीद है। Strom R3 electric car में सिर्फ दो ही सीट मिलेंगी। यह 3 व्हील वाली कार होगी। इसकी लंबाई 2907 mm और चौड़ाई 1450 mm होगी। इसकी ऊंचाई की अगर हम बात करें तो इसकी ऊंचाई 1572 mm और ग्राउंड क्लियरेंस 185 mm होगी। दोस्तों, इस 2 सीटर कार का वजन महज 550 किलोग्राम होगा। हालांकि इस कार में आपको फ्रंट में दो अलॉय व्हील और रियर में एक स्टील व्हील है। कार के व्हील्स 13 इंच के होंगे। यह छोटी electric car muscular front bumper के साथ आएगी। इसके साथ ही साथ एलईडी लाइट्स, रियर स्पॉइलर और डुअल टोन कलर के साथ आती है। दोस्तों, खास बात यह है कि इस कम दाम की Electric Car में सनरूफ भी मिलेगा। स्टॉर्म मोटर्स की इस छोटी Electric Car में सामान रखने के लिए भी कुल 400 लीटर की जगह है। कार के रियर में 300 लीटर और फ्रंट में 100 लीटर का स्पेस दिया गया है। Strom R3 में dual tone dashboard, 3 spoke steering wheel, 4.3 inch touch screen digital instrument cluster, साथ ही साथ कार में power window, climate control. Strom R3 electric car में लिथियम आयन बैटरी दी गई है। इसमें दिया गया इलेक्ट्रिक मोटर 20 bhp की पावर और 90 Nm टॉर्क जनरेट करता है। इस कार में इको, नॉर्मल और स्पोर्ट नाम से 3 ड्राइविंग मोड भी दिए गए हैं। Strom R3 electric car high strength steel space frame पर आधारित है। इसके फ्रंट में 2 हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक और रियर में ड्रम ब्रेक दिए गए हैं। कंपनी का दावा है कि यह एक बार फुल चार्ज होने पर यह Electric Car 200 किलोमीटर तक चलेगी। इसकी टॉप स्पीड 80 किलोमीटर प्रति घंटा है। Strom R3 की बैटरी को 3 घंटे में फुल चार्ज किया जा सकता है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे नए-नए वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे।